तो गाइज यहाँ पे बहुत प्यारा वीव है बहुत ही मस है और वी आर इन दा पिंक सिटी और विंक फ्लावर जैबूर ही गाइज तो यह उपर का काफिटेरिया है जहां मैं अभी हूँ यहाँ अभी मैं जाने वाली हो अमेर्फो तो अभी मैं बस निकलूँगी क्योंकि रात को मैं यहां का व्यू नी दिखा पाई क्योंकि पूरा अंधेरा मैं आई थी रात को तो मैंने सोचा दिन को मैं आपको अपने कैफिटेरिया का व्यू दिखा तो जिप्सी मंकी होटेल अगर आपको अच्छा लगे तो आप यहां आ सकते हो आप एक स्विमिंग पूल भी है अमेर पैलस के लिए आमेर के लिए हाथी पी जाती और जिप भी जाता हाथी 1100 रूपे और जिप का 400-500 रूपे तो ना मुझे हाथी से जाना है ना मुझे जिप से जाना है तो उसके कोई पैसे नहीं है तो अभी आठ बज़े ओपन होगा तो चलो पैब आमेर का किला जिसे आम तोर पे आमेर का किला भी बोला जाता है ये जैपूर के सबसे मस्खूर किलों में से एक किला है जहां देश बिदेश से लोग इसे देखने आते हैं तो अभी आमेर की दिवारों के सबसे खास बात ये है कि लाल पत्तर और बहुती संदर मारवल से बनी हुई है और किले में सीफ महल, ओट जै मंदिर और सुख निवास जैसे बहुत सारी चीज़े बनी हुई है अब जैसे ही आमेर को उटाओ के आपके अंदर की जो वाइस है न तो बिल्कुल ही पदर जाएगी आपको ऐसा लगेगा कि इस महल के राजा आप ही हो आप ठान, बान, सान से चलोगे आपका मन करेगा आप हाती पर जाओ बाट, चाब ही सकते हो इखने जावरी हुआ हुआ है आपका मन करेखने जावरी हुआ है अभी मैं अंदर आई हुआ है यह देखो मेरे पिशे इसे बड़े अलग तरीके से बनाया गया है और सीज महल के अंदर जब लाइट पड़ता है न तो यह सीज महल जगमगा उठता है और इस सीज महल को जगमगाने के लिए न सिर्फ एक केंडल ही काफी है अब है मैं जगमगाना अब है आब हुआ है इसमें तो देख लिया वो पोपो की प्यारा तफिस में अब यूपर चलते हैं और इसे जजारा देखते हैं व्यू देखते हैं कमान पसीना हो इस मैनत है कितनी मैनत कुरती हूं मैं गोंने में इतना ऊपर भी नहीं है आम इरोट के मज़से यार लोकेशन इस सोष अब देखने हैं बैग का बोज मुस्स उठाया नहीं जाता है वहां पर किचन है और दो पतिलों दो पतिलों में कैदियों को डाला जाता होगा ऐसा नहीं है यह देखो वाव वह मूती देखो मेरे इंचे देखो अब बिख्री होता है मुझे जादा डरना फोन गिरने का है कि काहीं फोन ना गिर जाए मेरे ट्राइपोर से तो मैं इस चेंदर से इस चेंदर से अपना फोन में काने के बोस्स कर रहे थी आखे पकड़ करें बचे डर लगजा तो अभी आगे वड़ता है अमेर पूर्ड अबी को सुशाल सजय जेता है तो मैं अंदर आगे तो अब बचां किस लोग अचाएं अबी ए ऊपर जाने के तो तो अब आखे और अब दॉपर जाने का शुपर जाने का अचाई ना लिए आमेर फोर्ट रड एंड वाइट संगमरमर से बना है आमेर फोर्ट में बना सीथ महल भी अपनी अद्बूत मतासी के लिए जाना जाता है और जिसके करण इसे जिसका सबसे बड़िया काशगर भी माना जाता है इस महल को बनाने में लगवग चालिस खंबो का प्रियोग किया गया है और इसके अंदर एक माज़ित की तिल्ली जलाने के पुरा रहल जगमगा उसका है और एक बात बता दू इस खिले के भी तरह एक डोली महल भी है जिसका आकार पालकी की तरह है जिसे प्राचिन काल में राजपूती महिलाएं आया जाया करती थी तो मज़ा आया आमेर फोर्ट खुमने में है ना बहुत प्यारा तो अगर आप जैपूर आ रहे हो तो आमेर फोर्ट चरूर आना तो इस वीडियो के यही खतब करते हैं और अच्छी रगरी हो वीडियो तो लाइक कर सकते हो और कर दो सब्सक्राइब भी कर दो बाबाई